एक बार की बात है, एक किसान था जिसके पास भारत के एक ग्रामेन गाउ में जमीन का एक छोटा सा भूखंड था. एक दिन एक बुद्धिमान व्यक्ति गाउ में आया और उसने देखा कि किसान अपने खेत में कड़ी महंत कर रहा है. बुद्धिमान व्यक्ति किसान के पास गया और उससे पूछा तुम जीवन से क्या चाहते हो? किसान ने उत्तर दिया, मैं एक बड़े घर और बहुत सारी जमीन के साथ अमीर और सफल बनना चाहता हूँ, बुद्धिमान व्यक्ति मुस्कुराया और कहा, यह एक महान आकाक्षा है, लेकिन याद रखें की धन और सफलता हमेशा खुशी नहीं लाते. अभी आपके पास जो है, वह आपके विचार से कहीं अधिक मूल्यबान है. किसान ध्रमित हो गया और उसने पूछा क्या मतलब है तुम्हारा? मैं तो एक गरीब किसान हूँ जिसके पास जमीन का एक छोटा सा तुक्रा है. बुद्धिमान व्यक्ति ने उत्तर दिया, अपने चारों और देखो. तुम्हारे पास अपनी फसल उगाने के लिए धूप, बारिश और मिट्टी है. तुम्हारे पास एक परिवार है जो तुम्हें प्यार करता है. तुम्हारा समर्थन करता है. तुम्हारे पास खाने के लिए भोजन है और सिर पर छत है ये हैं चीजे जो वास्तव में जीवन में मायने रखती हैं किसान को बुद्धिमान व्यक्ति के शब्दों में सच्चाई का एहसास हुआ और वह जीवन में साधारन सुखों की सराहना करने लगा उन्होंने अपने क्षेत्र में कड़ी महंत की जो उनके पास था उसके लिए आभारी थे और गाव में अपनी उदारता और दयालुता के लिए जाने जाते थे समय के साथ किसान का छोटा भोखंड अधिक उठ जाओ और उत्पादक बन गया और वह अपने परिवार के लिए प्रदान करने और अपने समुदाय में योगदान करने में सक्षम हो गया उन्होंने महसूस किया कि सफलता धन या संपत्ती से नहीं मापी जाती बलकि किसी के रिष्टों की समरिधी और किसी के चरित्र की गुनवत्ता से मापी जाती है कहानी का नैतिक यह है कि सच्ची खुशी और सफलता भीतर से आती है और हमें हमेशा और अधिक के लिए प्रयास करने के बजाए जो कुछ भी है उसके लिए सराहना और आभारी होना चाहिए